बढ़ते लाइफस्टायल के साथ ही खानपान को लेकर जागुकता बढ़ रही है जबकि कई गंभीर बीमारियों के पनपने से भी लोग फूड और क्वालिटी को लेकर सतर्ख हो गए हैं इसके अलावा फल सबजी समीत दूसरे खादे उत्पादों के निर्यात से इनकी सेल्फ लाइफ बढ़ाने को लेकर फूड कॉलिटी मेनेजमेंट की जरूरत बढ़ गई है इसलिए देश की नामचीन एग्रिकल्चर यूनिवर्सिटी और संस्थान इस शेत्र के लिए डिग कोर्स के बारे में जरूरी डिटेल इग्नु खाद्य सुरक्षा जरूरतों को देखते हुए बैचलर आफ साइन्स फूड सेफटी एंड क्वालिटी मेनेजमेंट डिग्री कोर्स लेकर आया है इग्नु ने अपने अग्रिकल्चर स्कूल के जरिये ओपन एंडिस्चेंस मो कर सकते हैं या दूसरे शहरों में इग्नु के स्टडी सेंटर जाकर भी बढ़ाई की जा सकती है अब जानते हैं इस कोर्स की डिटेशन क्या है और फीस के बारे में कोर्स का नाम है बैचलर आफ साइन्स फूड सेफटी एंड क्वालिटी मेनेजमेंट ये कोर्स दीन साल का है अधिकतम आठ साल में इस कोर्स को पूरा किया जा सकता है एड्मिशन के लिए नियूनतम योगेता 10 प्लस 2 साइन्स या क्रिशी विशय के साथ होनी चाहिए इस कोर्स की फीज 6,000 उपे सलाना है इसके अलावा रजिस्ट्रेशन और डेवलप्मेंट फीज भी देनी होग एड्मिशन के लिए इगनूadmission.sumart.edu.in पर जाकर रजिस्ट्रेशन करें इगनू इस कोर्स के लिए जुलाई 2024 और जन्वरी 2025 सत्र के लिए एड्मिशन ले रहा है आप जानते हैं ये कोर्स करने के बाद कहां मिलेगी नौकरी Food Industry, Hospitality, Retail, Laboratory सेक्टर में Quality Management Officer या Quality Assurance Officer या Management Professional बन सकते हैं सरकारी विभागों में खाद्य सुरक्षाधिकारी, Food Auditor, Food Inspector बनने का मौकर मिलेगा Food Safety और Quality Management Unit कंपनियों में ट्रेनर्स अलाकार पदो पर न्यूकती हो सकती है Retail Industry में फर्म और कंपनियों में Supply Chain Management टीम का हिस्सा भी बन सकते हैं इसके अलावा Food सेक्टर में खुद का बिजनस भी चुरू कर सकते हैं तो इस तरह आप 6,000 रुपए के कोर्स करके अच्छे नौकरी हासिल कर सकते हैं अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इससे लाइक जरूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी तबा दे